Hello, good morning everybody. I am P.L.Nareda, Assistant Professor, Government College, Kanwas. And today we will discuss about an essay entitled Non-Violence by aldoushuxley. ये जो निबंध है अहिंसा, इसमें aldoushuxley हमें अहिंसा के बारे में बताएंगे। अहिंसा से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। ये बीए पार्ट फर्स्ट के सेकंड पेपर में kotauniversity के syllabus में सम्मिलित किया गया है और ये व्यवहारिक जीवन में भी इस निबंध का बहुत महत्व है, इसलिए आप इस पूरे वीडियो को ध्यान से देखिए। ये और भी अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाता है। Non violence, वायलेंस का मतलब होता है हिंसा और Non violence मतलब अहिंसा। By aldoushuxley. aldoushuxley का ये लेख है। इसमें अहिंसा के बारे में हमें बताया जाएगा किस तरह से अहिंसा का प्रभाव जो है अच्छे-अच्छे बुरे लोगों को भी सही कर देता है। aldoushuxley was a British essayist, novelist and critic. aldoushuxley जो है ब्रिटेन के महान निबंधकार, उपन्यासकार और आलोचक रहे हैं। He belonged to a family of distinguished scientist and thinker. वो एक ऐसे परिवार से बिलोंग करते हैं जो कि ख्याति प्राप्त साइंटिस्ट है और थिंकर है। Poet Matthew Arnold was his great uncle. Matthew Arnold जो कि एक महान कवि हुए हैं, वो उनके चाचा थे, ग्रैंड अंकल, वो दादाजी थे। He carved a niche for himself as an essayist. उन्होंने अपने लिए साहित्य में एक अच्छी जगह बनाई है। He was promising student. aldoushuxley बहुत ही विद्वान किस्म के स्टूडेंट थे। He chose medical as his profession, but severe eye trouble shattered his dream. aldoushuxley की शुरू से ही रुचि डॉक्टर बनने में थी, इसीलिए उन्होंने मेडिकल प्रोफेशन को चुना था। लेकिन आंखों की परेशानी के कारण उनको आंखों में बहुत परेशानी रहती थी, इस वजह से उन्होंने उनका ये जो सपना था वो चकनाचूर हो गया। सेटर्ड का मतलब होता है बिखर जाना, चकनाचूर हो जाना।
He was deeply interested in Gandhian philosophy of the non-violence and truth. Aldous Huxley की रुचि गांधी जी के दर्शन में बहुत ज़्यादा थी और विशेष रूप से गांधी जी का जो अहिंसा का सिद्धांत था और जो सत्य का सिद्धांत था उसमें aldoushuxley को बड़ी रुचि थी और उसी के आधार पर यह लेख लिखा गया है। He shows great interest in the ancient Hindu thought also. और aldoushuxley का जो प्राचीन हिंदू थॉट है, प्राचीन जो हिंदू विचार है, उनमें भी बड़ा विश्वास था, उनकी उसमें भी बड़ी रुचि थी। The present essay discuss the present essay discusses how nonviolence is applicable to individuals, group, nation and the people of the new industrial age. इस लेख में जिसका नाम है Non violence, हमें बताया जाता है किस तरह से अहिंसा को हम एक व्यक्तिगत रूप से लागू कर सकते हैं, ग्रुप में लागू कर सकते हैं, राष्ट्र के ऊपर लागू कर सकते हैं और औद्योगिक क्षेत्र के लोगों के ऊपर किस तरह से हम अहिंसा को लागू कर सकते हैं। यानी अहिंसा का प्रभाव जो है व्यक्ति पे क्या होता है, समुदाय पे क्या होता है, राष्ट्र पे क्या होता है और औद्योगिक समाज में क्या होता है, यह हम इस लेख में पढ़ेंगे। He upholds the principles for nonviolence in individual group and international relation. GB aldoushuxley ने हमें बताया है कि किस तरह से अहिंसा का जो प्रभाव होता है वो इंडिविजुअल, ग्रुप और इंटरनेशनल रिलेशन में किस तरह से पड़ता है। Non-violence is the policy of the passive resistance. अहिंसा जो होती है वो एक नीति है पैसिव रेजिस्टेंस की। पैसिव का मतलब होता है निष्क्रिय होकर के विरोध करना, यानी चुपचाप विरोध करना। जब व्यक्ति किसी बात का चुपचाप विरोध करता है तो वो अहिंसा की नीति में गिना जाता है। We know that non-violence is a capsule packed with richest power of overcoming evil. हम जानते हैं कि अहिंसा एक ऐसा कैप्सूल है जो बहुत ज़्यादा शक्ति लिए हुए है और ये बुराई के ऊपर ओवरकमिंग हो सकता है। एविल का मतलब होता है बुराई और ओवरकमिंग मतलब विजय प्राप्त कर सकता है। अहिंसा एक ऐसी पावर है जो किसी भी बुराई पे जीत हासिल कर सकती है। Savagery is a problem which defiles the solution, but it is generated by the violence.
सेवेजरी का मतलब होता है जानवरपन। ये एक बहुत बड़ी समस्या है और ये सभी तरह के सॉल्यूशन को डिफाइल कर देती है, परास्त कर देती है। यानी जानवरपन का कोई सॉल्यूशन नहीं है और इसके द्वारा जो है हिंसा उत्पन्न की जाती है। जब इंसान के अंदर जानवरपन आ जाता है, नृशंसता आ जाती है, तो फिर वहाँ पर हिंसा पैदा हो जाती है। During the last 30 years, the principles of nonviolence have been applied with Gandhian and Tolstoyan. Tolstoyan. पिछले 30 सालों से अहिंसा के सिद्धांतों को लागू किया गया है, न केवल गांधी जी ने बल्कि टॉल्स्टॉय ने भी। लियो टॉल्स्टॉय जिसके बारे में आपने सुना होगा, उन्होंने और गांधी जी ने अहिंसा के सिद्धांतों को लागू किया है और उन्होंने बहुत हद तक सफलता प्राप्त की है। Gandhi truly practice non violence. Gandhi ji ने सही हद तक टोल्स्टॉय से भी ज़्यादा अहिंसा के सिद्धांतों का प्रैक्टिकल प्रयोग किया, व्यवहारिक प्रयोग किया है, न केवल सिर्फ सिद्धांतों में बल्कि प्रैक्टिकल उनका यूज गांधी जी ने किया है। जैसे चंपारण आंदोलन, बहुत सारे आंदोलन ऐसे हैं जहाँ पे गांधी जी ने अहिंसा का प्रयोग किया। Non violence is applicable in the relation of population with governments. अहिंसा के सिद्धांतों को हम जनता और सरकार के बीच में जो रिलेशन है, जो संबंध है, वहां पर भी लागू कर सकते हैं। यानी जनता और गवर्नमेंट का क्या रिलेशन है, उनको किस तरह से उनका पालन करना चाहिए, इसमें भी हम अहिंसा के सिद्धांतों का लागू कर सकते हैं। Gandhi's non violent mass movement in South Africa and India were brilliant success. Gandhi ji ने जो साउथ अफ्रीका में और भारत में अहिंसा के जो आंदोलन चलाए, नॉन वायलेंट मूवमेंट, मूवमेंट मतलब आंदोलन जो चलाए साउथ अफ्रीका में काले गोरे लोगों के प्रति और भारत में, वो उनकी बहुत बड़ी सफलता थी। यानी अहिंसा के आधार पे गांधी जी को न केवल भारत में बल्कि साउथ अफ्रीका में भी बहुत सफलता मिली। He effectively trained very large group of people in non-violent cooperation and boycott who courageously responded to brutal treatment. He effectively trained. Gandhi ji ने बहुत ही प्रभावपूर्ण तरीके से ट्रेन किया किनको? Very large group of people, बहुत बड़ी जन समुदाय को, इन नॉन वायलेंट कॉपरेशन, अहिंसा के असहयोग आंदोलन में। नॉन कॉपरेशन का मतलब होता है असहयोग आंदोलन और बाइकाट का मतलब होता है बहिष्कार। गांधी जी ने असहयोग और बहिष्कार के आंदोलन में लोगों को बहुत ज़्यादा प्रभावपूर्ण तरीके से ट्रेंड किया और उन्होंने बहुत ही करेजियसली यानी हिम्मत के साथ प्रत्युत्तर दिया ब्रूटल ट्रीटमेंट का। ब्रूटल मतलब निर्दयी और ट्रीटमेंट मतलब बर्ताव। लोगों के साथ जो निर्दयतापूर्ण बर्ताव किया उसके बावजूद गांधी जी के सिद्धांतों पर चल करके लोगों ने अहिंसात्मक साधनों के द्वारा उसका प्रत्युत्तर दिया। Many people regard non-violence impractical. बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो अहिंसा को अव्यवहारिक बताते हैं। गांधी जी के जो सिद्धांत हैं उनको लोग अव्यवहारिक मानते हैं। There is no doubt that several modern associations will use it as a means to overcome problems. लेकिन इस बात से अस्वीकार नहीं किया जा सकता कि अभी भी बहुत सारे ऐसे एसोसिएशंस हैं, ऐसे संगठन हैं जो इसको बुराई से या प्रॉब्लम से विजय प्राप्त करने के लिए काम में लेते हैं, यानी अहिंसा को बहुत सारी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए काम में लेते हैं। The social structure of the community can be arranged in such a way that individuals are not tempted to seek power in bullying. Gandhi ji के सिद्धांतों को हम यहाँ पर इस तरह से समझ सकते हैं कि समाज का जो स्ट्रक्चर है, social structure of the community, समुदाय का, वो इस तरह से अरेंज किया जाए कि इंडिविजुअल जो है व्यक्ति गुंडागर्दी में, बुलिंग का मतलब होता है गुंडागर्दी, गुंडागर्दी में पावर की खोज ना करें। लोग ये ना सोचे कि मैं गुंडागर्दी दिखा करके अपने आप को पावरफुल साबित कर सकूं। इस तरह का सामाजिक ढांचा होना चाहिए। इस तरह से अगर कोई व्यक्ति गुंडागर्दी करके पावरफुल बनना चाहता है तो उसको डिस्करेज किया जाना चाहिए, उसको हतोत्साहित किया जाना चाहिए। In fact every individual can improve his beastliness through non violence. यहाँ पर बताया गया है कि कोई भी व्यक्ति अपने अंदर का जो जानवरपन है, बीस्टलीनेस, उसको रिमूव कर सकता है और उसको रिमूव करने का एक ही तरीका है non violence. Individual can be trained to perform two main function. प्रत्येक व्यक्ति को दो कार्य करने की ट्रेनिंग देनी चाहिए। कौन कौन से दो कार्य? To keep the life of the association at higher level. एक तो ये है कि जिस संगठन से वह जुड़ा हुआ है उसका स्तर उच्च स्तरीय हो। Keep the life of the association at higher level. कोई भी जो संगठन है जो समाज के लिए कार्य कर रहा है उसका स्तर उच्च होना चाहिए। And the practical use of the training of non violence. और अहिंसा का जो यूज़ है, अहिंसा का जो प्रयोग है वह प्रैक्टिकल होना चाहिए। सिर्फ हम सिद्धांतों में अहिंसा की बातें ना करें बल्कि हमें उसका प्रैक्टिकल भी यूज़ करना चाहिए।
There is no doubt that problems can be solved in a more human way. इस बात में कोई शक नहीं है कि ये जो समस्या है इनको हम मानवीय तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। The present problems confronting society is, वर्तमान में समाज के सामने जो समस्याएं आ रही है उनको यहाँ पे मूल रूप से चार भागों में बांटा गया है। Finding the best way of combining workers self government with technical efficiency. Finding the best way of combining workers self government, यानी मजदूरों की खुद की सरकार हो और उसमें टेक्निकल एफिशिएंसी हो, समाजवादी व्यवस्था हो। इसका अर्थ है समाजवादी व्यवस्था हो और समाजवादी व्यवस्था में भी टेक्निकल एफिशिएंसी हो। एफिशिएंसी का मतलब होता है प्रभावपूर्णता, यानी मजदूरों की सरकार हो लेकिन उसमें प्रभाव टेक्निकल हो। Rising the level of education, और दूसरा जो पॉइंट है वो है शिक्षा का स्तर ऊंचा किया जाए, शिक्षा जो है उच्च स्तर की हो। Seeking the best way of distributing wealth, धन संपत्ति का बंटवारा सही तरह से हो। अगर धन संपत्ति का बंटवारा सही तरह से नहीं होगा तो लोगों में असंतोष पैदा हो जाएगा। और जो लास्ट है वो है making the best possible use of leisure. Leisure मतलब खाली समय का सदुपयोग किया जाए। खाली समय को लोग जो है मोबाइल चलाने में प्रयोग ना लें, उसको अच्छी पुस्तकों पढ़, को पढ़ने में उसका उपयोग किया जाए, अच्छे खेलों में रुचि बढ़ाई जाए।
क्या होता है?
ये जो है Non violence के प्रयोग के कुछ आधारभूत तत्व बताए हैं। This can be solve by study, labour and nonviolence. और समाज की जो समस्या है उनको हम स्टडी के द्वारा, लेबर के द्वारा और Non violence के द्वारा ही सोल्व कर सकते हैं। It facilitate smooth working. जब हम Non violence का प्रयोग करेंगे तो इससे हमारी जो वर्किंग है वो बड़ी स्मूथ हो जाएगी, यानी हमारी कार्य क्षमता, क्षमता जो है वह सरल हो जाएगी, स्मूथ हो जाएगी और फैसिलिटेट मतलब आसान हो जाएगी। It builds up a satisfactory society. और अहिंसा के सिद्धांतों पर चल करके हम एक संतोषपूर्ण समाज का निर्माण कर पाएंगे। Huxley chooses to indicate all the aspect of non-violence. Huxley ने हमें यहाँ पर अहिंसा के पूरे सिद्धांतों के बारे में बताया है। He is above all an interpreter and critic. Huxley जो है एक बहुत अच्छे अनुवादक और क्रिटिक भी रहे हैं। तो साथियों, वीडियो कैसा लगा कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.